दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। आज हम जून और जुलाई माह के कमीशन का comparison करने वाले हैं कि जून महीने में और जुलाई महीने में सेम वर्क पर कितने कमीशन का फर्क पड़ा है। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, जून माह में इसमें कमीशन 19,235 आया था, वही जुलाई माह में 14,269 ही आया है। यह कमीशन में जैसा कि आप देख पा रहे हो पाँच हजार रुपये का लॉस हुआ है। इसमें सबसे ज्यादा जिस प्रोडक्ट में कमीशन कम आया है वो है एवरेज बैलेंस मेंटेनेंस। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, जून महीने में पर अकाउंट एवरेज बैलेंस छब्बीस सौ सैंतीस रुपये था, जिसका कमीशन आठ हजार चार सौ बासठ रुपये मिला था। और वहीं जुलाई के महीने में एवरेज बैलेंस तो पर अकाउंट में लगभग वो ही है, लेकिन बैंक ने उसका कमीशन बिल्कुल आधा कर दिया है, चार हजार दो सौ ग्यारह रुपये। इसके बाद जिस प्रोडक्ट में कमीशन कम मिली है वो है कैश विड्रॉल में, जो जून महीने में तैंतीस सौ बाईस रुपये कमीशन आई थी, वहीं जुलाई में पच्चीस सौ तिरानवे आई है। बाकी लगभग सभी प्रोडक्ट में सेम ही कमीशन मिली है, यानी कि सिर्फ एवरेज बैलेंस का ही बैंक ने बिल्कुल आधा कमीशन कर दिया। ये तो बैंक अपनी तानाशाही कर रहा है। इतने समय CSP ने एक एक कस्टमर करके इतने अकाउंट ओपन किए, फिर उसमें एवरेज बैलेंस मेंटेन कराया। और ऐसा नहीं है कि CSP ने इतने सालों में बीमे नहीं किए होंगे। कोई भी CSP ऐसा नहीं है जो बीमे नहीं करता हो। जो CSP ग्रामीण क्षेत्र में बैठा है उसके पास तो वो ही कस्टमर हैं, और लगभग सभी का CSP ने अकाउंट भी ओपन कर ही रखे हैं। अब CSP हर महीने इतने कस्टमर कहाँ से लाएगा? या तो वो यूं ही अपना कमीशन कटाता रहेगा या फिर CSP ही बंद कर देगा। हर हाल में नुकसान CSP का ही है। बैंक को मेरे हिसाब से ऐसा नहीं करना चाहिए था, और अगर कर भी दिया है तो बैंक को अपना ये डिसीजन वापस लेना चाहिए। आपकी इस पे क्या राय है? कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें, क्योंकि हम ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे।